अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 28 पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि एक gazal है और वो भी नहीं तो mubarakazimabadi की लिखी हुई ये दूसरी gazal है। पहली gazal को हम लोग ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं, यानी कि चैप्टर नंबर 27 जब मैं आप लोग को पढ़ा रही थी। चैप्टर नंबर 27 में ही आप लोगों को mubarakazimabadi की पहली gazal को पढ़ना था, जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग चैप्टर नंबर 27 नहीं पढ़े तो आप लोग जाकर मेरा प्रीवियस वीडियो देखिए और चैप्टर नंबर 27 को आसानी से समझ लीजिए, पढ़ लीजिए, ठीक। और हाँ, चैप्टर नंबर 27 में ही मैं आप लोगों को mubarakazimabadi की सारी डिटेल्स बता दी थी कि वो कहाँ पैदा हुए, कहाँ तक तालीम हासिल की, उनकी कितनी किताबें हैं, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता दी थी चैप्टर नंबर 27 में। यहाँ तक कि gazal किसे कहते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें gazal में होनी चाहिए, शेर क्या है, मिसरा क्या है, रदीफ़ काफ़िया क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को डायरेक्ट जो दूसरा gazal पढ़ना है उसी को पढ़ाऊँगी। और देखिए, दूसरा gazal को मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, mubarakazimabadi की दूसरी gazal है ये। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को बेल आइकन यानी कि घंटी को प्रेस कर लेना है, ठीक। और उसके बाद से सबसे ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। और हाँ, एक बात और, आप मेरा वीडियो को अंत तक देखिए, मैं जो कुछ भी समझाती हूँ समझ में आता है ना तभी आप लाइक कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अंत तक देखिए, मैं जो कुछ भी समझा रही हूँ आपको समझ में आता है तभी लाइक कीजिएगा। और उसके बाद से शेयर करना मत भूलिएगा, अभी के अभी शेयर कर लीजिए चारों तरफ एंड सब्सक्राइब कर लीजिए, और समझ में आएगा तभी लाइक कीजिएगा, ठीक। तो अब चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो ये इतना ही छोटा gazal है, चलिए मैं आप लोगों को पढ़कर इसका मतलब समझाती हूँ। लिखे हैं mubarakazimabadi शुरुआत में कि गिर गए अफसोस किस किस की नज़र से क्या कहें, हम हुए क्या क्या खजल इस चश्मे तर से क्या कहें। यहाँ पर बोल रहे हैं mubarakazimabadi, पहले लाइन में बोल रहे हैं कि अफसोस मैं हर किसी के नज़र से गिर गया हूँ, सबकी नज़र से गिर गया हूँ, अब मैं क्या कहूँ, किससे कहूँ, मैं उन लोगों से क्या कहूँ, कुछ कहने लायक बचा ही नहीं है। हम हुए क्या क्या खजल इस चश्मे तर से क्या क्या है। बोल रहे हैं कि मेरे आँख से जो आंसू निकल रही है, मेरे आँख से जो अश्क आंसू निकल रही है वो मेरी बदनामी की वजह है, मेरे बदनामी की वजह से मेरे आँख से आंसू निकल रही है। और इन आंसुओं से मैं क्या कहूँ, क्या कहूँ, मतलब मेरे आँख से आंसू निकलती ही जा रही है, मैं इन आंसू से क्या कहूँ, मैं सबकी नज़र से, इन आंसू के नज़र से भी गिर गया हूँ मैं, ठीक है। आगे बढ़िए, यूँ भी कहता है किसी से कोई अपना हाल ज़ार, आप तो सुनते नहीं दीवार व दर से क्या कहें। यहाँ पर बोल रहे हैं mubarakazimabadi, मैं आपको अपना समझकर अपना हाल ज़ार यानी कि अपनी दिल की बातें बताता हूँ, अपनी दिल का हाल बताता हूँ, अपनी हालात और ज़िंदगी के बारे में बताता हूँ, ठीक है, लेकिन आप तो सुनते नहीं हैं, तो दीवार व दर से क्या कहें, दीवार व दर से करने का कुछ फ़ायदा है, आप तो मेरा बात सुन ही नहीं रहे, मैं अपनी दिल की बात बता रहा हूँ, आप सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, तो दीवार व दर से कहने से कुछ फ़ायदा है।
ठीक है, अगर आपको सच में नहीं सुनना है तो बोल दीजिए, मैं आपसे अपनी दिल की बात कहूँगा ही नहीं। ठीक, आगे बढ़िए। सुन रहे हैं नासिह नाफहम कि हमदम बखुद कह रहा है हमसे क्या, इस बेखबर से क्या कहें। यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो नासिह है, नासिह कहते हैं नसीहत देने वाले को, जो एडवाइस सलाह देते हैं। ठीक है, तो बोल रहे हैं mubarakazimabadi कि जो नसीहत सलाह देने वाला है मुझको लगातार सलाह देते ही जा रहा है, एडवाइस देते ही जा रहा है, लेकिन मैं उससे क्या कहूँ, मुझे सलाह लेना ही नहीं है तो वो मुझे दे क्यों रहा है, मैं उससे क्या कहूँ। इसीलिए एक बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आप किसी को एडवाइस दे, किसी को सलाह दे, तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि सामने वाला इंसान आपकी सलाह लेने के लिए राज़ी है कि नहीं। ठीक है, ये पहले पता कर लीजिएगा, तब किसी को एडवाइस यानी कि सलाह दीजिएगा। तो यहाँ पर वही बोल रहे हैं mubarakazimabadi कि जो नासी है, नसीहत देने वाला, सलाह देने वाला, मुझको लगातार एडवाइस सलाह देते ही जा रहा है, लेकिन मुझे सलाह नहीं लेना है उसकी, मैं उससे क्या कहूँ। दर्दमंदान मोहब्बत का यह क्या जाने इलाज, चारागर की क्या सुने हम चारागर से क्या कहें। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मेरी जो बीमारी है वो अलग ही टाइप की बीमारी है, दिल की बीमारी, जिसका इलाज हर किसी के पास नहीं होता। मेरे पास डॉक्टर तो है इलाज करने के लिए, लेकिन डॉक्टर क्या जाने मुझे किस चीज़ की बीमारी है, मुझे तो दिल की बीमारी है। आप वो गाना सुने सुने हैं ना, ना बजिया वैद क्या जाने मुझे दिल की बीमारी है, कभी कफरोग बतलाए कभी तासीर गर्मी की। वही वाला हाल यहाँ पर हो गया है। ठीक है ना, बोल रहे हैं mubarakazimabadi कि मेरे अंदर दिल की बीमारी है, मेरे पास तो डॉक्टर है, लेकिन डॉक्टर क्या जाने वो क्या इलाज करे, मुझे तो दिल की बीमारी है, वो क्या समझेगा, वो कभी मुझे बोलेगा कि बुखार है, कभी कफरोग बतलाएगा। ठीक है, तो वही वाला बात यहाँ पर है। ठीक, आगे बढ़िए। हर कदम पर खुश जमालों में मुबारक हम लूटे, कैसी कैसी सूरतें गुजरी नज़र से क्या कहें। यहाँ पर बोल रहे हैं mubarakazimabadi कि हर कदम, हमारी ज़िंदगी जो है ना वो एक रास्ते की तरह है, और इन रास्तों के हर कदम पर हमें नई नई सूरतें देखने को मिली है, नए नए चेहरे, औरतों के चेहरे देखने को मिली है, जो कि हमारे दिल पर सभी औरतों के खूबसूरत खूबसूरत चेहरे छप गए हैं, जिसे मिटा पाना, भूल पाना मुश्किल है। और वो इतनी खूबसूरत चेहरे हैं कि मैं बयान नहीं कर सकता, बता नहीं सकता। तो वही बोल रहे हैं कैसी कैसी सूरतें गुजरी नज़र से क्या कहें, मतलब कैसी कैसी खूबसूरत चेहरे जो है ना गुजरी अपनी नज़र से क्या कहें हम। ठीक, तो ये था आप लोगों का पूरा gazal, जो कि मैं आप लोगों को प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका उसका तशरीह कर दी। I think आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक शेयर वगैरह और सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिएगा, ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।